Hello friends, welcome to our YouTube channel Brain4Code Learning. तो आज का जो हमारा टॉपिक है iOS app development के अंदर वो है किस तरीके से हमने CollectionView के अंदर जो इमेजेस है उनको डिस्प्ले तो करवाना है, मगर उनकी जो स्क्रोलिंग है वो हॉरिजॉन्टली ऑटोमेटिकली करनी है। टाइमर हम यूज़ करेंगे ताकि टू सेकंड्स के बाद या थ्री सेकंड्स के बाद जो इमेजेस हैं वो ऑटोमेटिकली जो है वो स्क्रॉल करें हॉरिजॉन्टली। और साथ में हम जो है PageControl को यूज़ करेंगे ताकि हम डॉट की फॉर्म के अंदर डिस्प्ले करवा पाएँ करवा पाएँ कि कौन से पेज पे जो है करंटली इमेज जो है वो डिस्प्ले हो पा रही है और नंबर ऑफ़ इमेजेस जो है वो कितनी है। तो चलिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मेरे पास एक लाइव रनिंग एग्जांपल है सिमुलेटर के अंदर, जिसमें मैंने जो वेब सीरीज़ की जो इमेजेस हैं उनको वन बाय वन जो है प्लेस किया है CollectionView के अंदर, और साथ में डॉट डॉट जो आपको नज़र आ रहे हैं पिंक और ब्लैक कलर के, ये बेसिकली PageControl है। और जैसे जैसे टाइम जो है फ्लक्चुएट करता है, जैसे टू सेकंड का मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है कोड कि टू टू सेकंड के बाद जो इमेज है वो ऑटोमेटिकली जो है स्क्रॉल हो CollectionView के अंदर। तो काफ़ी नई एप्लीकेशंस के अंदर आपने इस तरीके की जो इम्प्लीमेंटेशन है वो देखी होगी। तो यही आप आज हम सीखेंगे कि कैसे आप बड़े ही इजी और सिंपल वे के साथ जो है इस तरीके की एग्जांपल्स जो हैं वो डेवलप कर पाएंगे XCode के अंदर। तो चलिए अगर मैं थ्योरेटिकली थोड़ा सा आपको रिव्यू दूं तो आपको पता होना चाहिए कि अगर आपने CollectionView इम्प्लीमेंट करना है तो आपको iOS के अंदर बिल्ट इन क्लास हमारे पास अवेलेबल है uicollectionview। इसी की हेल्प के साथ हम जो कलेक्शन ऑफ डेटा आइटम्स हैं उनको रिप्रेजेंट कर सकते हैं आ, किसी कस्टमाइजेबल लेआउट की हेल्प के साथ। तो एक काफ़ी फ्लेक्सिबल वे है डेटा यूज़र को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो सेम उसी तरीके से वर्क करता है जैसे आपका टेबल व्यू वर्क करता है। तो हम जो है अपना जो आइटम्स को है ग्रिड की फॉर्म के अंदर भी जो है वो डिस्प्ले करवा सकते हैं CollectionView की हेल्प के साथ। और अगर थोड़ा सा मैं आपको PageControl के बारे में बताऊं तो ये बेसिकली इस तरीके का कंट्रोल है जो शो करता है position of current page in a list of pages. अगर आपके पास नंबर ऑफ इमेजेस हैं और आप कौन सी इमेज के ऊपर हैं तो वो उसको रिप्रेजेंट करने का, उसकी पोजीशन को रिप्रेजेंट करने का काम जो है वो PageControl कर सकता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये स्मॉल इंडिकेटर्स ऑफ डॉट्स की फॉर्म के अंदर रिप्रेजेंट होता है। और अगर मैं आपको टाइमर की बात करें तो ये भी एक काफ़ी फ्लेक्सिबल वे है अपना जो टास्क है उसको शेड्यूल करने के लिए। यहाँ जैसे हमने यहाँ पे एक कोड लगाया हुआ है जिसकी हेल्प के साथ जो स्क्रोलिंग है वो टू टू सेकंड्स के बाद जो है वो मूव करती है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टूडेंट, अब हम देखेंगे कि ये वाली एग्जांपल जो है हमने प्रैक्टिकली कैसे इम्प्लीमेंट करनी है। तो उसके लिए सबसे पहले इस प्रोजेक्ट को मैं स्टॉप कर देता हूँ, इस पूरे प्रोजेक्ट को मैं क्लोज कर देता हूँ। एक नए प्रोजेक्ट के साथ शुरुआत करेंगे, file new project. Friends students, अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर हम डेली प्रोग्रामिंग के रिलेटेड जो वीडियो ट्यूटोरियल्स हैं वो अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको प्रोग्रामिंग सीखने और समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और साथ में अगर कोई दिक्कत भी आती है, कोई प्रॉब्लम आती है, तो आप हमें कमेंट करके या फिर ईमेल करके उसका जो सोल्यूशन है वो पा सकते हैं। तो चलिए सिंगल व्यू ऐप सेलेक्ट करते हैं। अब आपने प्रोडक्ट नेम के अंदर आज की एग्जांपल का जो नेम है वो प्रोवाइड करना है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ collection view example with auto scroll images. और बाकी सेटिंग्स आपने डिफ़ॉल्ट रहने देनी है। जो लैंग्वेज मैं यूज़ कर रहा हूँ आज की एग्जांपल के लिए वो है स्विफ्ट। और चलिए नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब आपने लैपटॉप के अंदर कहीं पे भी एक फोल्डर सेपरेट क्रिएट करना है ताकि आज की एग्जांपल का जो सारा सोर्स कोड है इस फोल्डर के अंदर सेव हो पाए। Collection view example auto scroll image. तो चलिए इसको मैं क्रिएट कर देता हूँ और इस फोल्डर के अंदर सारा प्रोजेक्ट जो है वो मैं क्रिएट कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स स्टूडेंट, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं प्रोजेक्ट मेरा जो है वो बन चुका है। अगर मैं आपको बिल्ड सेटिंग्स के अंदर दिखाऊं तो जो वर्जन मैं जो स्विफ्ट का वर्जन यूज़ कर रहा हूँ वो है फाइव, और अगर मैं यहाँ पे आपको XCode का वर्जन दिखाऊं तो ये है टेन पॉइंट टू पॉइंट वन, और जो मेरे पास लैपटॉप अवेलेबल है वो है मैकबुक एयर। तो चलिए डेवलपमेंट जो है वो इसकी शुरू करते हैं। सबसे पहले मेन डॉट स्टोरी बोर्ड के अंदर चलते हैं। अब आपने यहाँ पे जो है एक CollectionView ऐड करना है, तो उसके लिए लाइब्रेरी के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे सर्च करेंगे कलेक्शन। और जैसे ही मैं कलेक्शन लिखने की कोशिश करूँगा मेरे पास यहाँ पे CollectionView जो है वो एलिमेंट आ चुका है। मैं इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा अपने स्टोरी बोर्ड के ऊपर। चलिए अब आपने जो है इस स्टोरी बोर्ड को जो इस CollectionView की जो सेटिंग है वो करनी है। सबसे पहले मैं यहाँ पे साइज़ इंस्पेक्टर के अंदर चलता चलता हूँ और इसका जो यहाँ पे सेल का साइज़ है वो मैं ले लेता हूँ थ्री नाइन्टी। यहाँ पे देख लेते हैं, अभी तो ये CollectionView है, इसको थोड़ा सा हम आ, खुद ही रीसाइज कर देते हैं यहाँ पे।
तो चलिए यहाँ पे मैंने इसको रीसाइज कर दिया है। अब हम आ, देखते हैं इसको 390 यहाँ पे आता है। चलिए कोई बात नहीं, आ, एक बार फिर से देख लेते हैं कहाँ पे इसके जो यहाँ पे विड्थ है, ये मैं यहाँ पे 390 कर देता हूँ और यहाँ पे जो हाइट इसकी वो वन वन नाइन्टी कर देते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स थोड़ा यहाँ पे थोड़ा सा मैं इसको ना आंडू कर देता हूँ पहले, ताकि जिस तरीके से ये यहाँ पे आया था उसी तरीके से जो है आ, एक बार फिर से इसको ऐड करते हैं CollectionView. और अब हम इसकी जो विड्थ है वो करते हैं 390 और चलिए इसकी हाइट जो है वो यहाँ पे लेते हैं 190। तो ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब हमने इसका जो सेल का साइज़ है वो भी करना है 390 और यहाँ पे जो हाइट है इसकी वो 190। चलो सेम जो आ, इसके फ्रेम का साइज़ है वही हमने विड्थ और हाइट इसके सेल की कर दी है। अब हमने यहाँ पे एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर जाना है और यहाँ पे जो स्क्रॉल डायरेक्शन है वो आपने करनी है हॉरिजेंटल, और साथ में जो यहाँ पे पेजिंग है वो भी आपने अनेबल करनी है ताकि जब भी स्क्रॉल हो तो वन बाय वन जो इमेजेस हैं वो डिस्प्ले हो पाएँ। अब हमने करना क्या है, यहाँ पे जो CollectionView सेल है इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ पे जो इसका सेल आइडेंटिफायर है वो हमने प्रोवाइड करना है सेल। और अगर आप साइज इंस्पेक्टर के अंदर देखोगे तो कस्टम करके देख पास देख सकते हो आपके इसकी जो विड्थ और हाइट जो है वो हमने कितनी कर दी है। तो वो मैंने आपको पहले ही बताया कि 390 बाय 190। तो चलिए इसके अंदर अब हमने एक इमेज को ऐड करना है, तो इसके लिए मैं यहाँ पे इमेज व्यू को यूज़ करूँगा। इमेज व्यू को ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ इस सेल के अंदर। तो चलिए यहाँ पे इमेज जो है सेल के अंदर आ चुकी है। इसकी भी जो यहाँ पे कंस्ट्रेंट्स हैं वो हमने सेट करने, तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ 0 0 0, चारों साइडों से 0, ताकि जो इमेज है, सॉरी यहाँ पे फिर से एक बार मुझे करना पड़ेगा, तो इसको एक बार मैं कर लेता हूँ। चलिए इस इमेज को मैं सेलेक्ट करता हूँ और इसके जो कंस्ट्रेंट्स हैं दोबारा से सेट करते हैं 0 0 0 0, और इसको कंस्ट्रेंट्स टू मार्जिन जो है वो हटा देते हैं, एक बार ऐड करते हैं। तो फ्रेंड्स थोड़े यहाँ पे जो इमेज व्यू है वो भी हमारा जो है डिस्प्ले हो चुका, प्रॉपरली जो है कंस्ट्रेंट यहाँ पे सेट हो चुके हैं। वार्निंग जो है वो दिखा रहा है यहाँ पे, शायद कोई इसके जो इमेजेस हैं वो कन्फ्लिक्ट कर गए हैं। तो चलिए कोई बात नहीं, हमारा मेन फोकस जो है वो कोडिंग की तरफ रहेगा, तो इसको ऐसे ही रहने देते हैं। अब हमने यहाँ पे एक इमेज जो है वो सेट करके देखनी है, तो यहाँ पे मैं इमेज सेट कर देता हूँ एक, वो अभी मैंने ऐड नहीं की। कंटेंट मोड जो है वो आपने करना है एस्पेक्ट फिल। तो चलिए यहाँ पे एक बार अपडेट करके देख लेते हैं, रीसेट इसके कंस्ट्रेंट्स पहले क्लियर कर देते हैं और अब दोबारा से करते हैं। आ, अब सही रहेगा इसके कंस्ट्रेंट जो है।
तो चलिए अब बिल्कुल प्रॉपर है, कंस्ट्रेंट्स हमने पुराने क्लियर कर दिए और नए यहाँ पे लगा दिए हैं। और अगर मैं यहाँ पे इमेजेस की बात करूँ तो मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे जो इमेजेस हैं वो मैंने पहले ही यहाँ पे डाउनलोड करके रखी हुई हैं। तो फ्रेंड्स Students यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जो मेरी इमेजेस हैं वो मैंने पहले से ही डाउनलोड करके रखी हुई हैं। तो चलिए इसको मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ यहाँ पे। और अगर मैं आपको इनके डायमेंशंस के बारे में बताऊँ तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि जो डायमेंशन है हर एक इमेज की वो है 300 बाय 200। तो इस तरीके की डायमेंशन जो है आपने सेट कर देनी है सारी इमेजेस की, ताकि जो सिमेट्री है वो इनकी जो है वो बनी रहे। तो चलिए अब हम इसको थोड़ा सा विंडो को मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ। अब यहाँ पे जो है एक इमेज को जो है वो सेट करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे इमेज मैंने जो है वो सेट कर दी है। तो चलिए अब हमने क्या करना है, अब हमने इस CollectionView के जो डेटा सोर्स है और जो डेलीगेट है वो सेट करने हैं। तो कंट्रोल की को यहाँ से प्रेस करते हुए व्यू कंट्रोल के ऊपर छोड़ना है और यहाँ पे डेटा सोर्स और फिर से इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करते हुए डेलीगेट। तो ये भी दोनों सेटिंग्स जो है हमने कर दी है। अब हमने इस CollectionView के लिए एक अलग से क्लास जो है, कस्टम क्लास जो है वो क्रिएट करनी है। तो उसको ऐड कैसे करेंगे, यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है, न्यू फाइल। अब आपने यहाँ पे कोको टच जो क्लास है वो ऐड करनी है और यहाँ पे नीचे जो सब क्लास है, जो सुपर क्लास है वो कौन सी होनी चाहिए, uicollectionview cell, और ऊपर आपने लिखना है CollectionView my collection view. चलिए क्लास मैंने यहाँ पे नेक्स्ट करके क्रिएट कर देता हूँ, इसको क्रिएट कर देते हैं। अब मेरी क्लास जो है वो यहाँ पे बन चुकी है माई CollectionView. इसको सेट करते हैं एज ए कस्टम क्लास इस CollectionView के लिए, CollectionView सेल के लिए करना है। तो यहाँ पे सेल को सिलेक्ट करेंगे, इसके आइडेंटिटी इंस्पेक्टर के अंदर जाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे माई, और जैसे ही लिखेंगे देखेंगे कि पूरी क्लास का नेम जो है वो यहाँ पे आ चुका है। एंटर प्रेस करना है तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मेरी जो क्लास है वो सेट हो चुकी है। अब हमने इस क्लास के अंदर माई CollectionView क्लास के अंदर जो हमारी इमेज है इसका आईबी आउटलेट जो है वो क्रिएट करना है। तो उसके लिए असिस्टेंट एडिटर के अंदर चलते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे मैं बाकी विंडोज़ को हाइड कर देता हूँ ताकि कोड आप क्लियरली देख पाएँ। तो यहाँ पे अभी व्यू कंट्रोलर क्लास है, तो चलिए व्यू कंट्रोलर क्लास के अंदर भी हमने इस CollectionView का आईबी आउटलेट क्रिएट करना है। तो उसको मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ यहाँ पे और लिख देता हूँ यहाँ पे मैं CollectionView आई बी, तो यहाँ पे CollectionView आई बी कर देते हैं, इसको कनेक्ट कर देते हैं। तो ये हमारा आई बी आउटलेट बन चुका है। अब हमने यहाँ पे मैनुअल के थ्रू जो है अपनी माई CollectionView क्लास जो है वो ओपन करनी है और इसके अंदर जो हमारा इमेज का जो आई बी आउटलेट है वो क्रिएट करना है। तो यहाँ पे कंट्रोल की को प्रेस करते हुए जो है ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे माई इमेज। चलिए इसको भी कनेक्ट कर देते हैं और अब हमने दोबारा से वापस जाना है। अब हम कोड की तरफ जाएंगे। तो यहाँ पे पहले मैं इसको सेव कर देता हूँ, दोनों फाइल्स को, व्यू कंट्रोलर को भी सेव कर देते हैं और यहाँ पे माई कलेक्शन जो व्यू क्लास है उसको भी जो है मैं यहाँ पे सेव करवा देता हूँ। तो चलिए कोडिंग अब हमने किस तरीके से करनी है वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमारा काम क्या है, जो डेटा हमने डिस्प्ले करवाना है उसको हमें एज ए एरे की फॉर्म के अंदर जो है वो यूज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं एक एरे क्रिएट कर देता हूँ, वेब सीरीज़ इमेजेस, और इसको डायरेक्टली जो है मैं यहाँ पे जो इमेजेस के नेम है, जो इमेजेस मैंने यहाँ पे कॉपी की थी असेस फोल्डर के अंदर, उनके नेम उसी फॉर्म के अंदर लिखूंगा जैसे वहाँ पे स्मॉल लेटर्स के अंदर है। तो ये काफ़ी केस सेंसिटिव है, तो यहाँ पे मैं सेम उसी तरीके से नेम लिखने की कोशिश कर रहा हूँ, क्रिमिनल जस्टिस पतालोक और यहाँ पे स्पेशल ऑप्स और लास्ट में है द फैमिली मैन. चलिए यहाँ पे मैंने जो आ, जो नेम यहाँ पे असेस फोल्डर के अंदर है वो सेम नेम मैंने व्यू कंट्रोलर क्लास के अंदर जो है वो ले लिए हैं। अब हमने आ, और क्या क्या करना है, और हमने यहाँ पे आ, जो हमारा CollectionView है उसके लिए हम अब हम प्रोटोकॉल्स पहले यूज़ करेंगे यहाँ पे। तो चलिए प्रोटोकॉल्स को यहाँ पे डिफाइन करते हैं, एक्सटेंशन यूज़ करेंगे और साथ में व्यू कंट्रोलर, और यहाँ पे लेंगे uicollectionview delegate और uicollectionview data source और यहाँ पे uicollectionviewflowlayout। तो चलिए इसके अंदर अब हमने जो इसके कंपलसरी मेथड्स हैं वो भी कोड करने हैं, तो वो यहाँ पे जैसे ही फिक्स करेंगे कंपलसरी मेथड यहाँ पे हमारे पास इम्प्लीमेंटेशन के लिए रेडी है। और साथ में एक हम फ्लो लेआउट के लिए जो हमारा मेथड है वो यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे नंबर ऑफ़ आइटम्स कितनी होनी चाहिए CollectionView के अंदर, तो यहाँ पे हम रिटर्न करेंगे वेब सीरीज़ के अंदर जितनी काउंट नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स होंगे उतनी ही जो आइटम्स हैं वो CollectionView के अंदर होंगी। अब हर एक CollectionView का सेल जो है वो किस तरीके से क्रिएट होगा, उसके लिए सेल फॉर आइटम एट इस तरीके का पैरामीटराइज जो मेथड है उसको अब हम कोड करेंगे। तो कोडिंग इसकी काफ़ी इजी है। सबसे पहले हमने यहाँ पे एक वेरिएबल लेते हैं सेल, और अब हम माई CollectionView के थ्रू उसका डी क्यू रीयूजेबल जो मेथड है वो हमने कॉल करना है। तो देख लेते हैं ऊपर क्या है यहाँ पे। अब हमने यहाँ पे जो वेरिएबल जो आई बी आउटलेट लिया है वो है CollectionView आई बी, तो उसी को अब हम यहाँ पे यूज़ करेंगे CollectionView I B dot D Q reusable method. और यहाँ पे जो आइडेंटिफायर का जो नेम हमने लिया है सेल, ये क्यों लिया है, क्योंकि अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं तो जो नेम हमने सेल के आइडेंटिफायर के लिए यहाँ पे यूज़ किया था, सेम नेम हम कोड के अंदर भी यूज़ करेंगे। तो उसी नेम को मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पे लेंगे इंडेक्स पाथ, और अब इसको टाइप कास्ट करेंगे माई CollectionView क्लास के अंदर सेल के थ्रू उसकी जो माई इमेज है उसको सेट करेंगे। उसकी इमेज को डेटा कहाँ से आएगा, यू आई इमेज से आएगा, उसका नेम्ड पैरामीटर यूज़ करेंगे और वेब सीरीज़ के थ्रू कौन सी इमेज होगी वो हम यहाँ पे असेस करेंगे इंडेक्स पाथ डॉट रो के थ्रू। अब हम इस सेल को क्या करेंगे, रिटर्न करेंगे। तो चलिए ये यहाँ पे हमारे पास सेल को कैसे क्रिएट करना है वो भी कोड हो चुका है। अब हम यहाँ पे जो है साइज फॉर आइटम, इस तरीके का जो पैरामीटराइज साइज फॉर आइटम है, इस तरीके का जो पैरामीटराइज मेथड है वो यूज़ करेंगे ताकि हम यहाँ पे रिटर्न करवा पाएँ सी जी साइज। हमने विड्थ और हाइट यहाँ पे जो है रिटर्न करनी है, तो यहाँ पे हम डायरेक्टली दे देते हैं CollectionView आईबी का जो भी फ्रेम की हाइट होगी, फ्रेम की विड्थ होगी वो सेट करेंगे और इस यहाँ पे CollectionView आईबी के थ्रू जो उसकी फ्रेम की हाइट होगी वो हम यहाँ पे सेट करेंगे। तो चलिए ये हमने आ, वैसे तो स्टैटिकली हमने वहाँ पे भी डिफाइन कर दिया था 390 बाय 190 डिफाइन करके, और यहाँ पे अब हम कोडिंग के थ्रू भी जो है वो हमने डिफाइन कर दिया है। अब हम थोड़ा सा कोड और यहाँ पे लिखेंगे, तो वो कोड कौन सा है, वो कोड हमने यहाँ पे लिखना है टाइमर के लिए। तो टाइमर के लिए कोड लिखने के लिए यहाँ पे सबसे पहले ऊपर एक वेरिएबल लेते हैं टाइमर, और ये किस टाइप का होगा, टाइमर टाइप का होगा। इसको हम ऑप्शनल कर देते हैं अभी के लिए। अब हमने व्यू डिड लोड के अंदर जैसे आप, आपकी एप्लीकेशन रन हो तो उसके अंदर हमने कोड लिखना है टाइमर इक्वल टू यहाँ पे टाइमर डॉट उसको शेड्यूल करेंगे और विद टाइम इंटरवल शेड्यूल करेंगे। यहाँ पे जो मेथड हमने यूज़ करना है वो दोबारा से मैं लिखने की यहाँ पे कोशिश करता हूँ। ये थर्ड वाला जो मेथड है वो हमने यूज़ करना है। टाइम इंटरवल पे हमने जो सेकंड्स हैं वो प्रोवाइड करने हैं 2.0। यहाँ पे फिर से ये गलत आ गया, मैं दोबारा से इसको करता हूँ। Timer dot schedule.
यहाँ पे लिख ही देते हैं पूरा शेड्यूल, लिखने की कोशिश करते हैं शेड्यूल, ये वाला सिलेक्टर वाला जिसके अंदर हमने मेथड को कॉल करना है। तो टाइम इंटरवल क्या हो गया 2.0, टारगेट जो लेना है वो सेल्फ, और यहाँ पे जो सिलेक्टर है वो हमने यहाँ पे लेना है हैश सिलेक्टर, और जो मेथड हमने डिफाइन करना है वो करना है स्लाइड टू नेक्स्ट। तो ये मेथड अभी हम कोड करेंगे। जो यूज़र इन्फो है उसको नील कर देते हैं और जो रिपीट है उसको हमने ट्रू करना है। तो चलिए अब हमने यहाँ पे जो टाइमर का कोड है वो भी हमने लगा दिया है। तो अब हमारा नेक्स्ट जो काम है वो है हमने यहाँ पे जो आ, यहाँ पे सिलेक्टर वाला मेथड है ये डिफाइन करना है। इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ पे और इसको यहाँ पे डिफाइन करने की कोशिश करते हैं at the rate O B J function, यहाँ पे पेस्ट करते हैं नेम, और इसके अंदर अब हमने कोड जो है वो लिखना है। तो कोड क्या लिखना है वो मैं आपको बता देता हूँ कि हर एक इमेज को हमने स्लाइड करना है, मगर हमें सबसे पहले करंट पोजीशन पता होनी चाहिए कि कौन सी इमेज जो है हम डिस्प्ले कर रहे हैं। तो उसके लिए यहाँ पे एक वेरिएबल लेते हैं करंट सेल इंडेक्स, इसको अभी के लिए ज़ीरो कर देते हैं। और जैसे ही इमेजेस स्लाइड करेंगी हम यहाँ पे देखेंगे क्या हमारा जो करंट सेल इंडेक्स है वो उसकी जो वैल्यू है वो वेब सीरीज़ के अंदर जितनी इमेजेस हैं उनकी जो नंबर ऑफ काउंटिंग है उससे कम है। तो अगर तो कम है तो हम आगे बढ़ते चले जाएंगे, आ, सेल आ, जो करंट सेल इंडेक्स है उसको इंक्रीमेंट करते जाएंगे, और अगर वो लास्ट पे पहुंच जाता है तब हमने यहाँ पे करंट सेल जो है उसको ज़ीरो करना है। और ऊपर हम क्या करेंगे, करंट सेल जो है उसको प्लस प्लस करते जाएंगे, एक इंक्रीमेंट यहाँ पे करते जाएंगे। और लास्ट में हमने क्या करना है, लास्ट में हमने जो है CollectionView आईबी के थ्रू जो है उसका मेथड कॉल करना है स्क्रॉल टू आइटम। कौन सी आइटम पे स्क्रॉल करना है हमने, वो हमने यहाँ पे इंडेक्स पाथ के थ्रू प्रोवाइड करना है। तो यहाँ पे हम आ, यूज़ करेंगे इंडेक्स पाथ, यहाँ पे आइटम वाला मेथड कॉल करेंगे। कौन सी आइटम होगी वो हम यहाँ पे करंट सेल इंडेक्स बताएंगे, और सेक्शन कौन सा होगा, ज़ीरो सेक्शन होगा, और साथ में मूव किधर को करेगी आ, हमारी पोजीशन जो स्क्रोलिंग की वो होगी राइट साइड पे, और यहाँ पे जो एनिमेशन है वो हमने यहाँ पे ट्रू करना है। तो चलिए ये भी हमने कर दिया। एक बार अब हम आ, क्योंकि PageControl अभी तक हमने यूज़ नहीं किया, तो चलिए एक बार रन करके देखते हैं इस ऐप को, क्या यह प्रॉपरली वर्क कर पाती है, क्या हमारी इमेजेस जो हैं वो स्क्रॉल कर पाती हैं। उसके बाद हम जो PageControl है वो यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मेरे पास जो है ऐप बिल्ड हो चुकी है और देखते हैं क्या इमेजेस जो है दो दो सेकंड्स के बाद स्क्रॉल करती हैं। तो बिल्कुल सही यहाँ पे स्क्रॉल कर रही हैं इमेजेस।
तो अब हम जो है इसमें पेज कंट्रोल को यूज़ करेंगे। तो चलिए यहाँ पे मैं इसको एक बार स्टॉप कर देता हूँ और मेन डॉट स्टोरी बोर्ड के अंदर चलते हैं। आ, इसको मैं थोड़ा सा इसका साइज़ जो है वो जूमिंग कम कर देता हूँ ताकि आपको जो स्टोरी बोर्ड है वो प्रॉपरली विजिबल हो। तो अब हमने करना क्या है, लाइब्रेरी के थ्रू यहाँ पे सर्च करना है पेज, और जैसे ही आप पेज लिखेंगे यहाँ पे पेज कंट्रोल जो एलिमेंट है वो निकल के आ गया है हमारे पास, और इसको मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ अपने स्टोरी बोर्ड के ऊपर। तो चलिए यहाँ पे स्टोरी बोर्ड के ऊपर ये आ चुका है। इसको मैं थोड़ी सी इसकी जो विड्थ है वो इंक्रीज़ कर देता हूँ। अब हमने जो है आ, इसका जो टिंट कलर है, कहने का मतलब जो नंबर ऑफ पेजेस होंगे, टोटल पेजेस होंगे, उनका जो कलर है वो हमने करना है रेड, और जो करंट पेज का कलर है वो हमने करना है ब्लैक। अब हमने इसके जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो सेट करने हैं। तो चलिए यहाँ पे मैं कंस्ट्रेंट्स जो है वो इसके सेट कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स थोड़ा यहाँ पे कंस्ट्रेंट्स जो हैं वो सेट हो चुके हैं। अब हमने इसका जो आईबी आउटलेट है वो क्रिएट करना है, तो उसके लिए असिस्टेंट एडिटर के अंदर जाना पड़ेगा। मैं बाकी विंडोज़ को यहाँ पे हाइड कर देता हूँ ताकि कोड आपको जो है वो प्रॉपरली विजिबल हो। तो यहाँ पे मैं व्यू कंट्रोलर क्लास के अंदर जो इस पेज कंट्रोल का जो आईबी आउटलेट है वो उसी तरीके से कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और यहाँ पे लिखना है माई पेज कंट्रोल। तो चलिए इसको कनेक्ट कर देते हैं और मेरा आईबी आउटलेट जो है वो बन चुका है। अब हमने इसकी जो है कोडिंग करनी है कि किस तरीके से जैसे ही आपकी इमेज जो है वो स्लाइड करे उसके साथ जो हमारा पेज कंट्रोल है उसकी भी जो मूवमेंट है वो होनी चाहिए। तो सबसे पहले हमने माई पेज कंट्रोल के total number of pages set करने हैं, तो वो यहाँ पे हम देंगे my page view did load के अंदर। तो my page control dot number of pages equal to किसके ऊपर डिपेंड करेगा, वेब सीरीज के अंदर जितनी इमेजेस होंगी उतने ही नंबर ऑफ पेजेस जो है वो इसके होंगे। तो यहाँ पे अब हमने क्या करना है, जैसे जैसे हमारा जो स्लाइड है वो नेक्स्ट पे जाती जाएगी, हम यहाँ पे जो पेज कंट्रोल को जो है उसका करंट पेज जो है वो सेट करते जाएंगे। किसके इक्वल होता जाएगा वो करंट सेल इंडेक्स के, जो भी करंट सेल इंडेक्स चलता होगा उसी के अकॉर्डिंगली ये अपने आप को सेट करेगा। तो चलिए फ्रेंड्स थोड़ा यहाँ पे मैंने कोड जो है वो कर दिया है। ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस भी हमारे पास रेडी है। इसको एक बार रन करते हैं और देखते हैं क्या ये सिमुलेटर के अंदर प्रॉपरली वर्क कर पाता है। ऐप हमारी जो है वो बिल्ड हो चुकी है। तो अब हम देखेंगे क्या ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस इसका प्रॉपरली वर्क कर पाता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जैसे जैसे हमारी इमेजेस जो हैं वो CollectionView के अंदर स्क्रॉल कर ली हैं, वैसे वैसे हमारा जो पेज कंट्रोल पेज कंट्रोल है वो भी मूव करता जा रहा है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स Students आप बड़े इजी वे के साथ जो है स्क्रोलिंग जो है इमेजेस जो है वो इम्प्लीमेंट कर सकते हैं CollectionView के साथ, टाइमर की हेल्प के साथ और साथ में आपका PageControl की हेल्प के साथ। तो फ्रेंड्स सुना, अगर आपको आज की एग्जांपल के बारे में नॉलेज मिल चुकी है किस तरीके से ये एग्जांपल आपने डेवलप करनी है, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि हर एक वीडियो आपके पास जल्द से जल्द पहुंच पाए। तो thanks friends for watching our videos. इसी तरीके से हमारे चैनल के साथ बने रहिए, प्रोग्रामिंग सीखते रहिए।